सदिश योग का त्रिभुज नियम क्या है? बहुत ही सरल उत्तर उपलब्ध करा रहा हूं। सदिश योग का त्रिभुज नियम, इसमें शुरुआत की जो लाइनें आती है मैंने उनको सरल कर दिया है कि यदि दो सदिशों को परिमाण एवं दिशा में त्रिभुज की दो जुड़ी हुई भुजाओं द्वारा एक ही क्रम में बताएं, मतलब हम दो सदिश ले लें, एक तल में दो सदिश ले लीजिए और ये दो सदिश आपने ले लिए ए और बी। अब इनको क्या है, परिमाण एवं दिशा में त्रिभुज की दो जुड़ी हुई भुजाओं द्वारा, अब इस बात को समझना, परिमाण एवं दिशा में त्रिभुज की दो जुड़ी हुई भुजाएं, तो इनको ऐसे जोड़ दो तो ये त्रिभुज की क्या बन जाएगी, दो भुजाएं बन जाएगी। तो इनकी, इनको त्रिभुज की दो जुड़ी हुई भुजाओं से देखो, एक ये आपने ओ ए कर लिया इसको, ये ए को देखिए एक यहाँ ओ ए लिख दिया, फिर यहाँ पर ये आपका ए बी हो गया, तो ये त्रिभुज की दो जुड़ी हुई भुजाएं हो गई। कुछ नहीं किया, जहां पर ए और बी लिखा था यहां हमने उनके नाम दे दिए और इस लाइन को इस लाइन से मिला दिया। इससे सरल होगा। तो दो सदिशों को परिमाण एवं दिशा में, परिमाण एवं दिशा में त्रिभुज की दो जुड़ी हुई भुजाओं द्वारा एक ही क्रम में प्रदर्शित कर दिया, इस तरीके से लाइन से, एक के बाद एक, ठीक है, दोनों तीर एक ही तरफ, ठीक है। तो अब क्या होगा, आप ऐसा करिए, एक थोड़ी सी हम रचना करते हैं, ओबी को मिला लेते हैं, इस ओबी को मिला लो और इस ओबी को हम आर मान लेते हैं, ठीक है। तो ये ओबी को हम मान लेते हैं आर, तो ये ओबी मिला लिया और ओबी को हमने आर मान लिया। अब आपका जो त्रिभुज तैयार हुआ है, ठीक है, वो कौन सा हो गया, ओ ए बी, है ना। अब इस त्रिभुज ओ ए बी में देखिए आपको ओ से बी तक पहुंचना है, ठीक है। तो ओ से बी तक अगर आपको जाना है तो आप पहले कहां जाएंगे, ओ से ए तक जाएंगे, फिर ए से बी तक जाएंगे। तो O B is equal to हो गया O A plus A B. अब ओ बी का मान क्या है, आर है। देखिए बहुत सरल कर दिया, केवल एक ट्रायंगल लेना है त्रिभुज ओ ए बी में, और O B is equal to O A plus A B, R is equal to हो जाएगा ए प्लस बी। देखिए आप, R is equal to A plus B, तो आर क्या हो गया, परिणामी हो गया, है ना, रिजल्टेंट हो गया। तो दो सदिशों को परिमाण एवं दिशा में, है ना, त्रिभुज की दो जुड़ी हुई भुजाओं द्वारा एक ही क्रम में व्यक्त करें या बताएं, एक ही क्रम में बताएं, तो उनका जो परिणामी होगा, उनका जो रिजल्टेंट होगा, उनका जो आर होगा, वो सदिश त्रिभुज की तीसरी भुजा बन गई। देखो आप, ये त्रिभुज की तीसरी भुजा है, लेकिन क्रम क्या हो गया, देखिए तीर इधर है, है ना, ऐसे आना था वैसे ओ ए ए बी और फिर ऐसे आना था बी ओ, पर यह तीर आपका विपरीत क्रम में आ गया, तो त्रिभुज की तीसरी भुजा होगी परंतु विपरीत क्रम में। तो ये आपका हो जाएगा सदिश योग का त्रिभुज नियम, R is equal to A plus B. तो बहुत सरल है कि दो सदिशों को परिमाण एवं दिशा में त्रिभुज की दो जुड़ी हुई भुजाओं द्वारा व्यक्त कर दें तो उनका परिणामी सदिश त्रिभुज की तीसरी भुजा होगी, परंतु कौन से क्रम में होगी, विपरीत क्रम में। धन्यवाद।